नमस्कार, Hindi News में आप सभी का स्वागत है। तो आपको पता है कि भारत और न्यूजीलैंड का जो मैच हुआ था सेमीफाइनल, वो भारत हार गया। लेकिन एक ऐसा मैच था जिसमें इंडिया एक बार लग रहा था कि इंडिया मैच हार चुकी है, लेकिन फिर ऐसा लगा कि नहीं, हम मैच को जीत सकते हैं और आखिरी में आकर ये मैच हमारे हाथ से निकल गया। तो आखिर इसके लिए जिम्मेदार कौन है, किस प्लेयर को हमें जिम्मेदार मानना चाहिए इस हार के लिए? देखिए, वैसे क्रिकेट या कोई भी गेम हार जीत का गेम है, कोई टीम हारेगी कोई टीम जीतेगी, लेकिन फिर भी अगर हमारी टीम हारी है तो इसे, इसके लिए हम जिम्मेदार किसको मानते हैं? तो चलिए देखते हैं कि किस प्लेयर ने कितने रन बनाए और उसके लिए कितने बॉल उन्होंने लिया है। उसके बाद हम बताएंगे कि कौन से प्लेयर इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए। सबसे पहले हम देखते हैं हमारे टॉप ऑर्डर्स के बैट्समैन, जो कि ओपनर बैट्समैन में लोकेश राहुल और रोहित शर्मा, ये दोनों बैट्समैन एक एक रन बनाकर आउट हो गए, जिसमें कि दोनों ही कैच आउट हुए सेम बॉलर के गेंद से। और इन्होंने, लोकेश राहुल ने सात गेंद खेले और एक रन बनाया, रोहित शर्मा ने चार गेंद खेलकर एक रन बनाया। उसके बाद आते हैं हमारे कैप्टन कोहली। कोहली ने भी छः गेंद खेलकर मात्र एक रन बनाकर एल बी डब्ल्यू आउट हो गए। उसके बाद ऋषभ पंत ने कुछ रन बनाए। जी हाँ, ऋषभ पंत ने गेंदें ज़्यादा ली, इन्होंने 57.57 के स्ट्राइक रेट से रन बनाया और इन्होंने छप्पन गेंदों से बत्तीस रन का स्कोर किया। चलिए उसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट बैटमैन। तो उसके बाद आते हैं कार्तिक पे। तो दिनेश कार्तिक ने मात्र छः रन बनाए पच्चीस गेंदें खेलकर। जी हाँ, पच्चीस गेंदें खेलकर छः रन बनाए, जिसमें उन्होंने एक चौके लगाया था। उसके बाद बात करते हैं हार्दिक पांड्या, जो कि काफ़ी बड़े बैट्समैन तो नहीं है, लेकिन मिडिल ऑर्डर में आकर या लास्ट में आकर काफ़ी अच्छी बैटिंग करते हैं और काफ़ी तेज़ी से रन बनाते हैं। लेकिन इन्होंने भी स्ट्रगल किया, बासठ गेंदें खेलकर सिर्फ बत्तीस रन बनाए और कैच आउट हो गए। उसके बाद धोनी, तो हालांकि बहुत सारे लोग ये मानेंगे कि धोनी इस हार के लिए रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन अगर आप देखें तो धोनी ने बहत्तर गेंदें खेलकर पचास रन बनाए। हालांकि जो जडेजा ने खेला आज वो काबिले तारीफ है, इन्होंने उनसठ गेंदे में सतहत्तर रन बनाई और छक्के भी लगाए।
सेंटनर की ये ललचाई हुई गेंद सीधा हार्दिक पांड्या को ही।
जी हाँ, चार छक्के इन्होंने लगाए और चार चौके लगाए, जो कि काफ़ी एक उम्मीद दिया टीम इंडिया के फैंस को कि हाँ, हम मैच को जीत सकते हैं, अभी भी मैच हमारे हाथ में है।
पांड्या सोच रहे थे कि वो छक्के जड़ने में माहिर हैं, लेकिन गेंद ही कुछ ऐसी थी कि तेज मारना तो चाहा, लेकिन 30 यार्ड का घेरा भी पार ना हो पाया और कैच सीधा विलियमसन के हाथों में चला गया।
लेकिन जडेजा के कैच आउट होने के बाद और धोनी के रन आउट होने के बाद ये मैच पूरी तरह से हमारे हाथों से निकल गया।
पांड्या ने 32 रन बनाए, बासठ गेंदों पर दो चौके।
धोनी के पास दूसरा कोई ऑप्शन भी नहीं था, क्योंकि अगर भुवनेश्वर कुमार स्ट्राइक पे आते तो या तो बॉल बीट हो जाता या भुवनेश्वर कुमार आउट हो जाते, तो धोनी को दो रन लेना ही था।
इससे साफ पता चल गया कि टीम इंडिया की हार तय हो गई और टीम इंडिया वर्ल्ड कप से बाहर हो गई। यानी ये चार गेंदें ही थी जिन्होंने टीम इंडिया को वर्ल्ड कप से बाहर होने पर मजबूर कर दिया।
हाँ, एक ऑप्शन ये था कि वो उस बॉल पे रन ही न लेते तो शायद बेहतर होता और बाउंड्री लगाने के ही सोचते वो भी अच्छा होता, लेकिन फिर भी जो सिचुएशन था उसमें उन्हें रन लेना पड़ा और वो रन आउट हो गए।
आगे तो आने वाले बल्लेबाज कुछ कर नहीं पाए, तू चल और मैं आया, और देखते ही देखते टीम इंडिया ताश के पत्तों की तरह ढह गई।
धोनी के रन आउट होने के बाद पूरी तरह से उम्मीदें खत्म हो चुकी थी और मैच न्यूजीलैंड तभी जीत गया था।
इस वीडियो पर अपनी राय जरूर रखिए, साथ ही इस वीडियो को शेयर कीजिए और हेडलाइंस स्पोर्ट्स को अभी सब्सक्राइब कीजिए।
बाद के जो बैट्समैन थे उसमें मोस्टली बॉलर है, तो भुवनेश्वर कुमार जीरो रन पे आउट हो गए। चहल ने पाँच रन बनाए। जी हाँ, चहल ने पाँच रन बनाए, जो कि विराट कोहली, रोहित शर्मा और लोकेश राहुल, इन तीनों ने मिलकर तीन रन बनाया और चहल ने पाँच रन बनाए, जिसमें एक चौके भी उन्होंने लगाया। बुमराह not out रहे क्योंकि उसके बाद इधर सभी आउट हो चुके थे। तो आप नीचे कमेंट करके आप ही बताइए कि इस हार के लिए आप रिस्पॉन्सिबल किसको मानते हैं? क्या धोनी इस हार के लिए रिस्पॉन्सिबल है या हमारे टॉप ऑर्डर्स के बैटमैन या बॉलर इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। हालांकि बॉलर्स ने अब काफ़ी अच्छा काम किया और न्यूजीलैंड का स्कोर कोई ज़्यादा नहीं था, लेकिन इंडिया के जो बैट्समैन थे उतने अच्छे नहीं कर पाए, इसीलिए हम ये मैच हार गए। हालांकि हारने का दुख होता है हर एक फैंस को, जो भी फैंस होते हैं उसे दुख होता ज़रूर है, लेकिन क्या कर सकते हैं, गेम हार जीत का खेल है, एक टीम हारेगी तभी दूसरा टीम जीतती है। तो चलिए आप हमें कमेंट करके बताइए कि इस हार का रिस्पॉन्सिबल कौन है।